नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रौसन और आप देख रहे हैं GK Affairs YouTube चैनल दोस्तों इस चैनल पे बहुत सारे पेपर जो है डिसकस किये जाएंगे खास करके General Awareness के सेक्शन्स को तो दोस्तों इस चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेश रखे और देखे आप लोग को सपोर्ट करना है यानि कि इस चैनल को सेर भी करना है तो आज हम पेपर जो लेकर आए हैं BHEL में जो एक्जाम हुआ था इंजिनियर स्ट्रिनी मेकेनिकल का जो की 25 यहां पर में 2019 को सेकेंड सिप में हुआ था मेकेनिकल इंजिनियर का पेपर General Awareness के सेक्शन को पूरा डिसकस करेंगे और देखे इसका PDF आपको चाहिए तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल GKFS25 को जोईन कर सकते हैं दिसक्रिप्शन में लिंक मिलेगा और देखे आपके पास कोई भी एक्जाम का पेपर होता है तो आप GKFS25 at the rate gmail.com पे जरूर भेजिए ताकि यहां पर डिसकस किया जा सके तो देखे यहां पर question था कि credit guarantee fund trust for the micro and small enterprises guarantee such bank loans to micro and the small enterprises which are having तो देखे इसमें collateral security nor third party guarantee इसमें कुछ भी नहीं होता है तो इसको थोड़ा सध्यान रखेगा कि credit guarantee fund trust for the micro and the small enterprises guaranteed such bank loan to the micro and the small enterprises which are having neither collateral security nor third party guarantee तो इसका correct answer दूसरा सही हो जाएगा उसका देखे question है कि which company has become the first Indian retail company to cross the annual revenue of the रुपी बन लाख कड़ो तो देखे रिलाइंस रिटेल लिम्टेड इसका correct answer होगा और अभी जो है current का news है कि first company बन गई है इंडियन की जिसकी market cap हो चुकी है 19 लाख कड़ोर रुपीज तो इसको ध्यान रखेगा 19 लाख कड़ोर रुपीज होगी है market cap Reliance Industries की जिसको बिलियन में 250 बिलियन डॉलर इसका market cap हो चुकी है तो इसको first Indian company है तो 2019 का current affairs का news है अब देखें question है कि India has extended the ban on the import of the milk and its product from till laboratories at the ports for the testing purchase of the toxic chemical male wine are upgraded तो China इसका correct answer होगा ये भी देखें current affairs का question है तो इसको ध्यान रखेगा question है कि which of the following is the estate bird of the रायस्थान ये देखें static question है इसके को ध्यान रखना है ये बहुत सारे exam में पूछा आते हैं कि estate bird जो है रायस्थान का क्या है ग्रेट इंडियन वर्स्टर्ड इसको ध्यान रखिएगा ये रास्थान का राज की पसू है अब देखिए पच्छी है तो देखिए यहां पर एक ग्रेट इंडियन वर्स्टर्ड है जो की critically endangered है अंडर आईउसीन जो रेड लिस्ट है उसमें जो है critically endangered है और इसको ध्यान रखिएगा scientific name है Eridiotis nigricipes तो ये आपको फाइलम जो है ये आपको कॉर्डेटा समू का है तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कॉर्डेटा समू का है critically endangered है अंडर आईसीन रेड लिस्ट में और इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि ये आपको राजधान का राज की ये पच्छी है Great Indian Worcester क्वेशन है कि distance covered by an object per unit time यानि कि total distance covered by total time taken इसको a speed बोलते है तो इसको ध्यान रखिएगा यानि कि distance covered by an object per unit time is called a speed question है कि which of the following states has the lowest density of the populations according to the census 2011 तो देखे 2021 में census होने वाला था लेकिन due to COVID-19 ये डिले चल रहा है तो 2011 का census अभी आपको ध्यान रखना है तो पूछा गया कि 2011 की जणगरना के अनुसार lowest density of the population किस state का है तो अरना चल परदेश इसका correct answer होगा आप देखे सबसे पहले आप जानिए कि population density होता क्या है तो population density है कि प्रती वर्ग किलोमेटर में निवास करने वाले लोगों की संख्या यानि कि औसत निवास करने वाले यानि कि एक वर्ग किलोमेटर में तो इसको ध्यान रखिएगा, तो एक वर्ग किलोमेटर में सबसे कम निवास करते हैं अरुनाचल परदेश ने मात्र 17, जबकि सबसे ज़्यादा बिहार में, बिहार में प्रति वर्ग किलोमेटर में रहने वाले लोगों की संख्या एगारा सो छे, यानि की पॉपलेशन टें the city of the Bihar has the highest, एग अरुनाचल परदेश हैज the lowest इसको ध्यान रखिएगा, तो देखिए नादिरसा इसका correct answer होगा, यानिelesधे नादिर सा ज्यां सा जू है और पिकॉक थ्हरल जो है सा जहाँ से ले गिया था तो इसको ध्यान रखिएगा, नादिर सा इसका correct answer होगा, और अब देखे कोशन है, who has become the first Indian women to be elected as the fellow of the Royal Society of London, देखे करेंट का निवज है, तो गगन टीप कांग को जो है, यहाँ पर elect किया गए था as the fellow of the Royal Society of London, तो देखे करेंट लगभग जो है, यहाँ पर 50 परसेंट यानि की 20 कोशन में करीब 10 जो है करेंट का रहता है, तो आप अभी त आपको भी current पर focus करना होगा और साथ ही साथ static पर focus करना है, 20 नमर को आप छोड़ कर नहीं चल सकते हैं, अगर selection आपको चाहिए, final तब, अब देखे कोशन है कि which of the following courts can inquire into the preceding of the parliament under 18122 of the Constitutions of India, तो देखे कोई भी quote का अधिकार नहीं है, कि Parliament के preceding को जो है, inquiry करें, तो under 18122 मे क्या mention है, तो no court can inquire into the preceding of the parliament, तो इसका no court, इसका correct नंसर होगा, answer third is the correct, अब देखे कोशन है कि who has been appointed as the first women vice chancellor of the Jamia Milia Islamiyah University in निदिली, तो देखे कि first जब भी कोई बनते हैं, तो important होता है, तो इसको ध्यान रखेगा, नजमा अक्तर को बनाया गया था, उस समय current का news है, अब दे जयनियू का बनी है, सांती सिरी धूली पुडी, तो इसको ध्यान रखेगा, first जो है यहाँ पर, वाई चांसलर बनी है, तो इसको ध्यान रखेगा, यानि कि जयनियू की अभी महला कुलपती बनी है, कौन, तो सांती सिरी धूली पुडी, इसको ध्यान रखेगा, इसी तरह तो इस तरह से बहुत जो पहली बनते हैं उनको जरूर याद रखना होता है तो देखें यह आपको बिलकुल गलत है तो इसको यानि की ऑप्शन बन जो है गलत है तो देखें आठकिल 338 A of the Constitution of India deals with the National Commission for the Schedule Tribe तो देखें A में 338 में आपको ST का जिक्र है 338 A में आपको ST का जिक्र है और 338 B में आपको OBC का जिक्र है तो यह ही आपको ध्यान रखना है तो A में सिर्फ और सिर्फ करेक्ट है 2 और 3 देखें कोशन है कि with which of the following sports is गौरप सोलंकी तो देखें जो खेल से रिलेटेड है क्योंकि 2021 में अभी आपको ओलंपिक हुआ 2022 में अभी Commonwealth Game हुआ तो आपको जो खिलाडी है उनका नाम जो है जरूर याद रखना हुआ तो उस समय के famous खिलाडी थे अभी तो नाम इचीन नहीं है तो boxing से related थे गौरप सोलंकी इसको भी अभी ध्यान रखना है और 2022 में जो Commonwealth Game हो उसमें कम से कम जितने medal जीते हैं खिलाडी उनका नाम जरूर आपको याद होना चाहिए question है कि who among the following economist is the author of the book I do what I do तो देखे एक book लिखे हैं भारत के जो RBI के पूर्व गवर्नर रगुराम राजन I do what I do तो इसका correct answer होगा रगुराम राजन I do what I do पुस्तक के लिखे हैं रगुराम राजन question है कि with which country is India jointly conducted naval exercise Baruna in May 2019 देखे में में exam हुआ 25 में को और में का ही यहां पर question पूछा गया है current का तो बरुना exercise होता है France के साथ तो देखे फ्रांस के साथ जो हमारा टीन exercise होता है तो देखे मैंने बताया अभी question जो पूछा naval exercise Baruna भारत और France के बीच अगर पूछा जाए गरूर तो भारत और France के बीच जो air exercise होता है उसको गरूर बोलते है तो इसको ध्यान रखे का उसके बाद अगर सक्ती बोला जाए तो देखे सक्ती होता है आर्मी के बीच यानि कि भारतिय आर्मी और France आर्मी के बीच में होता है सक्ती तो यह ध्यान रखना है कि सक्ती आर्मी के बीच गरूर एर फोर्स और बरून नेवी के बीच में अब देखे कोश्चन है कि a lion is an example of जो सेर है वो किसका example है the heterotroph का example है अब देखे है heterotroph organism वैसे होते हैं जो produce नहीं करते हैं अपना खाना यानि कि cannot produce its own food instead taking nutrition from the other source of organic carbon mainly plant और animal matter तो देखे यानि कि heterotroph कंजूम करते हैं आइधर जो autotroph को इस तरह से या फिर animal को भी कंजूम करते हैं तो lion जो है heterotroph के अंतरगत आता है तो देखे heterotroph जो हता है consume food made by an autotroph और autotroph क्या होता है कि make their own food तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है अब देखे question है कि who has been awarded the ravindranath tagore literary prize 2019 तो 19 में राना दास गुपता को मिला था इसको ध्यान रखना है अब question है कि which one of the following slow down the fast neutrons जो emitted during the fission to energies at which they are more likely to induce fission in a nuclear reactor and thereby help initiate and sustain the fission generation कुल मिला कर कहा जाता है कि यहाँ पर जो high energy neutron जो emit होते हैं fission के दोरान तो इसको control कौन करता है तो moderator तो इसको moderator इसका correct answer होगा अब देखे question है कि which of the following freedom fighters was a co-founder of the स्वाराज पार्टी तो देखे स्वाराज पार्टी को 1923 में मोतिलाल नहरू और चितरंजन दास के द्वारा जो है यहाँ पर found किया गया था तो इसको ध्यान रखिया रहा है चितरंजन दास 1923 में question है कि researchers of which institute have identified a new method to detect breast and the ovarian cancer तो देखे detect किये थे breast and the ovarian cancer को यहाँ पर why identify certain proteins present in the saliva तो IIT Root की के researcher जो है इसका identify किये थे new method जो की detect करता है breast and the ovarian cancer को तो IIT Root की इसका correct answer होगा यह भी current का ही news था अब देखे question है कि which is the smallest union territory of India in the terms of the total area तो देखे present day में 28 राज और 8 केंदरसासित परदेश हैं तो 8 जो केंदरसासित परदेश हैं इसमें सबसे बड़ा है लदा लदाक का अगर हम area बात करते हैं तो 59,146 square kilometer इसका area है लदाक का जो की सबसे बड़ा है सबसे छोटा है union territory लक्षदीब तो लक्षदीब इसका correct answer होगा जिसका area मातर 32 square kilometer है तो इसको ध्यान रखिएगा कि सबसे बड़ा हमारा लदाक है जो की 59,146 square kilometer जबकि लक्षदीब का 32 square kilometer only तो correct answer होगा लक्षदीब तो दोस्तो 20 question देखे थे मैंने पूरा discuss कर लिया है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दिजेगा और देखे वीडियो को जितना सेयर कर सकते हैं करिए चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए सो थाएं कि दोस्तो इस वीडियो में इतना है